हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे झारखंड में अठारह का विद्रोह। तो यह जो अठारह का विद्रोह हुआ झारखंड में, वह कौन से स्थान से शुरू किया गया या तो फिर कौन से स्थान में यह विद्रोह हो रहा था, साथ साथ में यह विद्रोह कब आरंभ हुआ ये देखेंगे। और साथ साथ में इस विद्रोह का विद्रोही कौन कौन थे, नेतृत्वकर्ता इस विद्रोह के झारखंड में कौन कौन हुए, इनके बारे में भी हम लोग सारी जानकारी को एक एक करके देखेंगे, क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है झारखंड के एग्जामों में। तो दोस्तों हम लोग जानते हैं कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था वह पूरे भारत में तो हुआ ही था, भारत के अलग अलग जगहों में यह विद्रोह हुआ था ताकि अंग्रेज़ों को भगाया जा सके, अंग्रेज़ों के अत्याचारों से मुक्त किया जा सके। तो इस कारण से यह जो है बहुत बड़े पैमाने पर पूरे भारत में हुआ था, यानी कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। तो इसमें हम लोग जानते हैं कि लक्ष्मीबाई हो गई, साथ साथ बेगम हजरत महल हो गया, तात्या टोपे हो गया, ये जो सारे विद्रोही थे, नेतृत्वकर्ता थे, वीर स्वतंत्रता सेनानी थे, ये लोग अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह अपने अपने जगहों से किए थे। तो हम लोग ये तो जानते ही हैं, पूरे भारत के दृष्टिकोण से देखते हैं तब, लेकिन हमें यहाँ पे देखना है झारखंड में ये जो विद्रोह हुआ था इसके बारे में। तो चलिए हम लोग सबसे पहले देखते हैं क्या क्या है। तो यहाँ पे जो स्थान है वो देख लेते हैं। तो जो स्टार्ट हुआ था रोहिणी गांव, तो रोहिणी गांव से यह अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह झारखंड में स्टार्ट हुआ था। डेट आप लोग याद रखेंगे 12 जून अठारह सौ सत्तावन को। तो ये 12 जून अठारह सौ सत्तावन को ये रोहिणी गांव जो कि देवघर में है, तो यहाँ पर यह विद्रोह आरंभ हुआ था। और इसको विद्रोही या नेतृत्वकर्ता कौन थे, तो ये थे बत्तीसवीं रेजिमेंट के सैनिक। तो बत्तीसवीं रेजिमेंट के सैनिकों के द्वारा सबसे पहले यह विद्रोह आरंभ किया गया था और स्थान है रोहिणी गांव देवघर। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। और ये जो रोहिणी गांव जो देवघर है वह अजय नदी के किनारे पे है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, अजय नदी के किनारे है। तो यहाँ से भी हो सकता है क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो आप लोग ध्यान रखेंगे कि झारखंड में जो है विद्रोह का आरंभ हुआ तो वह रोहिणी गांव में हुआ था बारह जून अठारह सौ सत्तावन को, जो कि बत्तीसवीं रेजिमेंट के सैनिकों के द्वारा शुरू किया गया था। इसके बाद हम लोग देखते हैं तो हजारीबाग में देख लेते हैं। तो हजारीबाग में कौन थे नेतृत्वकर्ता, साथ साथ कब आरंभ हुआ था, तो यह हजारीबाग में हुआ था तीस जुलाई अठारह सौ सत्तावन को, थर्टी जुलाई अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। तो इसमें विद्रोही और नेतृत्वकर्ता कौन कौन थे, तो वह थे विद्रोही, साथ ही साथ में माधव सिंह नाम का था, नादिर अली थे और जयमंगल पांडे। तो ये जो थे विद्रोही थे और साथ साथ में नेतृत्वकर्ता थे। तो आप लोग ध्यान रखेंगे माधव सिंह, नादिर अली, जयमंगल पांडे और साथ साथ में विद्रोही सैनिक भी थे, जो कि हजारीबाग वाले अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शामिल हुए थे, नेतृत्व भी कर रहे थे। तो यह डेट है, आप लोग ध्यान रखेंगे तीस जुलाई अठारह सौ सत्तावन को। इसके बाद हम लोग देखते हैं यहाँ पर रांची में, तो रांची में भी यह अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था, जो कि डेट है दो अगस्त अठारह सौ सत्तावन को। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे कि रांची में जो हुआ था वह दो अगस्त अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। इसमें कौन कौन भाग लिए थे, नेतृत्वकर्ता कौन कौन थे, तो ये थे जयमंगल पांडे, नादिर अली, माधव सिंह और विद्रोही। तो ये जो है हजारीबाग से ये लोग रांची भी आ गए थे विद्रोही जो थे, साथ ही साथ में जयमंगल पांडे भी आए थे, नादिर अली, माधव सिंह और विद्रोही, ये सारे के सारे हजारीबाग से फिर रांची आए थे और यहाँ पर भी अंग्रेज़ों के छक्के छुड़ा रहे थे और अंग्रेज़ों को भगाने के लिए यहाँ पे पूरा कोशिश कर रहे थे। तो ये हजारीबाग वाले जो जो थे विद्रोही, वे लोग रांची भी आए थे। लेकिन ये जो डेट है वो आप ध्यान रखेंगे दो अगस्त अठारह सौ सत्तावन को। तो ये लोग हजारीबाग से रांची आ गए थे। अब बात करते हैं रांची के ही एक और जगह है डोरंडा। तो यहाँ पर देखते हैं तो डोरंडा में कब हुआ था, तो ये अगस्त अठारह सौ सत्तावन को ही हुआ था, रांची के पास में, यानी कि रांची में ही है अठारह सौ सत्तावन को अगस्त महीना में। तो यहाँ पर कौन कौन थे नेतृत्वकर्ता, तो ये थे नागवंशी ठाकुर, विश्वनाथ शाहदेव, गणपत राय और शेख भिखारी। ये लोग हुए यहाँ पर डोरंडा में जो नेतृत्वकर्ता हुए, वे लोग हैं यहाँ पे शेख भिखारी, गणपत राय, नागवंशी ठाकुर, विश्वनाथ शाहदेव। और साथ साथ अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर ये लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से अंग्रेज़ों की यहाँ पर छक्के छुड़ा रहे थे। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे डोरंडा में। अब बात करते हैं डोरंडा में कुछ और। तो डोरंडा में इन लोगों के साथ साथ में थे, आप लोग जो ध्यान रखेंगे वो थे रामरूप सिंह, ये रामरूप सिंह थे, दुखू थे और टिकैत उमराव सिंह, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे टिकैत उमराव सिंह और साथ ही साथ गणपत राय। तो ये भी इस डोरंडा वाले अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में भाग लिए थे। तो इनके साथ साथ गणपत राय थे, फिर जगन्नाथ शाही थे, जगन्नाथ शाही, फिर टिकैत उमराव सिंह, इसके अलावा में आप लोग देखेंगे रामरूप सिंह और दुखू, ये लोग भी सारे के सारे इस विद्रोह में हिस्सा लिए थे और नेतृत्व कर रहे थे। अब हम लोग आगे देखते हैं मानभूम में। तो झारखंड के मानभूम इलाके में कौन-कौन थे, तो ये भी देखते हैं। तो मानभूम वाला जो क्रांति हुआ था वो पाँच अगस्त अठारह सौ सत्तावन को हुआ था, ये भी आप लोग याद रखेंगे, पाँच अगस्त अठारह सौ सत्तावन को मानभूम में हुआ था। और यह जो नेतृत्वकर्ता हुआ यहाँ पे संथालों के द्वारा यह सबसे पहले किया गया था। बाद में राजा नीलमणि सिंह भी इसमें शामिल हो गए और नीलमणि सिंह जो है वह पंचेत के राजा थे, पंचेत के राजा ये थे। ये भी यहाँ पर विद्रोही सैनिकों और संथालों का साथ दिए थे राजा नीलमणि सिंह, जो कि पंचेत के राजा थे। मैंने आप लोगों को बता दिया, तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। और ये मानभूम में हुआ था पाँच अगस्त अठारह सौ सत्तावन को, तो ये नाम आप लोग ध्यान रखेंगे, याद कर लेंगे। अब बात करते हैं सिंहभूम में। तो सिंहभूम में जो हुआ अठारह सौ सत्तावन क्रांति, उसमें क्या क्या हुआ, तो यह हुआ था तीन सितंबर अठारह सौ सत्तावन को। तो थर्ड सितंबर एटीन फिफ्टी सेवन को सिंहभूम में यह हुआ था विद्रोह, जिसमें से भगवान सिंह और रामनाथ सिंह ये जो दोनों थे, ये लोग शुरुआत करने वाले थे, ये लोग शुरू किए थे अंग्रेजों के विरुद्ध यह विद्रोह को। तो शुरुआत करने वाले में थे भगवान सिंह और रामनाथ सिंह, लेकिन बाद में राजा अर्जुन सिंह भी इसमें शामिल हो गए और विद्रोह को और भयानक और विशालकाय बना दिए थे। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे, राजा अर्जुन सिंह ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जो राजा अर्जुन सिंह है, इन्होंने ही बाद में क्या किया था, तो बाद में इन्होंने सिंहभूम का सिंहभूम का राजा अपने आप को घोषित किए थे। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे कि राजा अर्जुन सिंह अपने आप को सिंहभूम का राजा घोषित किए थे। तो ये से भी, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता था कौन जो है वो सिंहभूम का राजा घोषित किए थे, तो उसका उत्तर हो जाएगा राजा अर्जुन सिंह। तो ये सिंहभूम वाले जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में था, आप लोग ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं पलामू में। तो पलामू भी एक अपनी ही पहचान दिलाने का यहाँ पे कार्य हुआ था उस समय। तो पलामू में जो हुआ अठारह सौ सत्तावन का क्रांति हुआ था सितंबर अठारह सौ सत्तावन में, जो कि नीलांबर पीताम्बर के द्वारा यहाँ पे विद्रोह किया गया था अंग्रेजों के खिलाफ, और बाद में भवानी बख्श राय भी इस आंदोलन में, इस विद्रोह में शामिल हुए थे। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे कि पलामू में जो थे वो नीलांबर पीताम्बर नाम के दो भाई जो थे वे अंग्रेजों के चक्के छुड़ा थे। साथ ही साथ बाद में भवानी बख्श राय के द्वारा यहाँ पर इनका साथ दिया गया अंग्रेजों के विरुद्ध में। तो ये आप लोग याद रखेंगे। अब बात करते हैं हम लोग चतरा के बारे में, जो कि यहाँ पर भी हुआ था। तो चतरा का जो ऐतिहासिक युद्ध हुआ था वह हुआ था दो अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को, तो ये याद रखेंगे। और यहाँ पर जो नेतृत्वकर्ता हुए वह थे विश्वनाथ शाहदेव, नादिर अली और पांडे गणपत राय, ये है जो कि नेतृत्व कर रहे थे। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि चतरा का ऐतिहासिक युद्ध कब हुआ था, तो ये हुआ था दो अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को, ऐतिहासिक युद्ध, ये आप लोग याद रखेंगे, ऐतिहासिक युद्ध। इसमें नेतृत्वकर्ता थे विश्वनाथ शाहदेव, नादिर अली, पांडे गणपत राय, ये हुआ। इसके साथ साथ में हम लोग यहाँ पर एक चीज़ को और जानेंगे कि ये जो है ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव, ये जो है ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव, ये जो है मुक्त वाहिनी सेना, मुक्त वाहिनी सेना के भी संस्थापक है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो विश्वनाथ शाहदेव जो है वह मुक्त वाहिनी सेना के संस्थापक थे, इन्होंने ये गठित किया था। तो देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर कि ये जो डोरंडा अगस्त अठारह सौ सत्तावन से ये लोग जो ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव और गणपत राय हुए, ये लोग फिर चतरा चले गए थे अंग्रेजों को हराने के लिए या अंग्रेजों के छक्के छुड़ाने के लिए। तो उस समय जो विद्रोही थे वे लोग एक स्थान से जाकर दूसरे स्थान पर जाकर के भी अंग्रेजों के छक्के छुड़ाने के कार्य कर रहे थे। तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे डोरंडा रांची से ये लोग फिर चले गए थे चतरा, फिर वहाँ पर जो है ऐतिहासिक युद्ध हो गया था, वो भी दो अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को। तो ये आप लोग डेट को ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार से हम लोगों ने देख लिया कि अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति हुआ वह झारखंड के किन किन स्थानों पर हुआ, साथ ही साथ कब हुआ और उनके जो नेतृत्वकर्ता कौन कौन थे, ये भी मैंने आप लोगों को बता दिया। तो आप लोग इस प्रकार से सारी चीज़ों को ध्यान रख, रख सकते हैं। तो हम लोग सबसे पहले तो देखते हैं कि रोहिणी गांव जो है देवघर, वहीं से विद्रोह आरंभ हो गया था, जो कि बारह जून अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। तो यहाँ पर जितने भी जानकारियाँ थी, जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना थी, वो आप लोग ध्यान रखेंगे। यहाँ पर एक चीज़ और है कि ये जो है नादिर अली जो थे वे डोरंडा के सूबेदार थे, डोरंडा के सूबेदार थे उस समय। और ये जो है माधव सिंह, ये कौन थे? तो ये थे रामगढ़ के जमादार थे उस समय, जमादार। ये लोग सारे कोई मिल करके अंग्रेज़ों के छक्के छुड़ाने के लिए कमर कस लिए थे ताकि अंग्रेज़ों को जल्द से जल्द अपने इलाके से भगाया जाए बोल के। तो ये आप लोग सारी जानकारी को ध्यान रखेंगे। दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ को और देख लेते हैं कि ये जो है चतरा का जो ऐतिहासिक युद्ध हुआ था दो अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को, उस युद्ध के बाद में जो है ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव और उसके जो है सेनापति पांडे गणपत राय, ये दोनों जो हैं वे लोग भाग करके जो यहाँ पे लड़ाई हुआ उसमें से थोड़ा सा कमज़ोर पड़ गए, तो ये लोग भाग करके कहाँ चल गए थे? ये तो भाग करके चल गए थे लोहरदगा के जंगल, लोहरदगा के जंगल चल गए थे। और यहाँ लोहरदगा से ही ये लोग छापामार युद्ध छापामार युद्ध कर अंग्रेज़ों को यहाँ पर हरा रहे थे या अंग्रेज़ों को क्षति पहुँचा रहे थे। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे कि चतरा का युद्ध होने के बाद में विश्वनाथ शाहदेव और इनके जो हैं सेनापति, ये सेनापति थे इनके पांडे गणपत राय, तो ये दोनों जो हैं लोहरदगा के जंगल जा कर के छिप गए थे और फिर वहीं से ये लोग छापामार युद्ध कर रहे थे। तो ये आप लोग याद कर लेंगे। तो इतनी जानकारी का आप लोग ध्यान रखना है कि झारखंड में जो है अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह हुआ, उसमें से कौन-कौन विद्रोही हुए या नेतृत्वकर्ता को कौन-कौन हुए, साथ साथ विद्रोह कब हुआ, विद्रोह आरंभ कब हुआ और स्थान कौन-कौन सा था जहाँ इस प्रकार के युद्ध हुए, तो वो आप लोग याद कर लेंगे।